नमस्कार बच्चों, प्यारे बच्चों, आज ये समझ लीजिए कि आज इस चैप्टर की लास्ट क्लास है और इसके बाद हम लोग सिक्स चैप्टर शुरू करेंगे और ये आपकी क्लास शुरू होगी सिक्स चैप्टर की। कब? अब तो आज क्या हो गया, आपका थर्सडे हो गया, यानी सैटरडे को हम शुरू करते हैं इस चैप्टर को, ठीक है। चलिए तो जरा देखेंगे बच्चों, कोशिश रहेगी कि आज ही खत्म करा दूं, नहीं तो सैटरडे तक, सैटरडे को भी मैं यही चलाऊंगा, ठीक है। थोड़ा एम एल अग्रवाल वगैरह से भी अच्छे क्वेश्चन सेलेक्ट कर लेंगे, नहीं तो फिर हम लोग देन उस पर चलेंगे सीधा ट्यूसडे को। चलिए, तो हमने लैम्डा तक वाले क्वेश्चन कर लिए थे, तीन वाले कराने थे वो करवाऊंगा, तो शुरू करते हैं पहले थ्री वाले। Question number seven, question number seven वो आपको दिया गया है एफ ऑफ एक्स भाई mod x plus three value होगी कब, अगर x की value less than and equal to है माइनस थ्री के, और कह रहा माइनस टू एक्स फंक्शन होगा कब, जब माइनस तीन से बड़ी वैल्यू होगी लेकिन तीन से छोटी होगी, और सिक्स एक्स प्लस टू होगा कब, जब x की वैल्यू तीन से बड़ी होगी। तो देखो यहां पे आपको लिमिट दो तरह की लिमिट दी गई है, एक दी गई है माइनस थ्री और एक दी गई है क्या भाई बताओ, एक दी गई है माइनस थ्री और एक दी गई है प्लस थ्री। तो ये दो तरह की लिमिट दी गई है और अब इन दो तरह की लिमिट को सॉल्व करना है। तो सबसे पहले करेंगे वही सेम चीज, left hand limit when x is less than minus three, पहले माइनस थ्री से ले लो, पहले छोटे नंबर से कर लो। अच्छा, अब लेस देन माइनस थ्री से करेंगे तो क्या होगा, limit x tend to minus three के ऊपर माइनस, मतलब माइनस थ्री से छोटी वैल्यू लेनी है, f of x limit x tend to three, sorry minus three minus, हाँ भाई माइनस थ्री से छोटे वाला कौन है फंक्शन, ये है। तो अब क्या करेंगे हम, अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, लेट करेंगे, क्या क्या लेट करेंगे भाई, x बराबर minus three minus h, minus three minus h, ठीक है। और x कहां तक एक्सटेंड करेंगे, पुट x एक्सटेंड करेंगे माइनस थ्री माइनस तक, तो h कितना आ जाएगा, अरे भाई यहां माइनस थ्री रख दोगे तो माइनस थ्री से माइनस थ्री कट जाएगा और क्या बन जाएगा h, जीरो, ठीक है। So limit h extend to zero, mod के अंदर x कितना है, x है minus three minus h, minus three minus h और प्लस का थ्री। और जैसा कि हम बच्चों जानते हैं कि ये मोड के अंदर माइनस कॉमन ले लूंगा, थ्री प्लस एच बन जाएगा, हाँ कि ना। और मोड से जब ये बाहर निकलेगा बच्चों तो आपको अच्छे से पता है किसका बन जाएगा, ये ये बन जाएगा प्लस का, ठीक है। तो बस लिमिट पुट कर दो तो क्या हो जाएगा, three plus zero plus three और ये कितना आ गया सिक्स, ये कितना आ गया सिक्स। आगे क्या करेंगे हम, आगे क्या करेंगे, अब हम लेंगे R H L, R H L, ठीक है, when x is greater than minus three. अब हम क्या लेंगे, एक बार थ्री से छोटा ले लिया, माइनस थ्री से छोटा ले लिया, और एक बार माइनस थ्री से बड़ा, तो भाई माइनस थ्री से बड़ा ये फंक्शन है, means limit x tend to, limit x tend to minus three ऊपर प्लस, प्लस मतलब क्या कि हम अब बड़े वैल्यू की तरफ बढ़ेंगे। किसकी तरफ बढ़ेंगे, माइनस का मतलब ये हुआ, सॉरी प्लस का मतलब ये हुआ कि हम बड़े वैल्यू की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है, ठीक है। तो बच्चों अब क्या है कि माइनस थ्री है यहाँ पे, और माइनस थ्री का मतलब ये हुआ कि यहाँ हम लोग माइनस टू एक्स रख लेंगे, ठीक है। अब कुछ नहीं करना हमें, अब हमें यहाँ पे एक छोटा सा काम करना है, R H L, sorry sorry R H L तो नहीं, यहाँ पे आ गया। अच्छा अब हमें क्या करना है, लेट करना है x बराबर माइनस थ्री प्लस एच, क्यों, क्योंकि अब हम बड़ी वैल्यू की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पे क्या करोगे, पुट करोगे x tend to minus three minus h, x tend to क्या होगा भाई, अपने आप जैसे ही माइनस थ्री रखोगे माइनस थ्री से माइनस थ्री कट जाएगा और एच क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, एच क्या आ जाएगा, जीरो। नाउ अब आप क्या करेंगे, अब आप करेंगे पुट यानी कि sorry limit h x tend to zero minus two x की जगह पे क्या पुट कर देंगे, minus three plus h, multiply कर दो। जैसे ही आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये बनेगा माइनस माइनस प्लस का सिक्स माइनस का टू एच, लिमिट पुट करो तो कितना बन जाएगा, ये तो जीरो हो गया बच्चों, तो आंसर कितना आ गया सिक्स। तो यानी देखो एल एच एल और आर एच एल दोनों बराबर आ गए, तो अब हम इक्वल टू भी वैल्यू पुट करेंगे। Now when x is equal to three, sorry minus three is equal to minus three, अब माइनस थ्री में रख के देखो बच्चों, माइनस थ्री में रख के देखो, सॉरी माइनस थ्री रख के देखो, यानी कि limit x tend to minus three f of x, और आप जल्दी से बताइए मुझे कि माइनस थ्री के लिए कौन सा फंक्शन है इक्वल टू के लिए, मोड एक्स प्लस थ्री। अब मोड में जैसे ही लिमिट पुट करोगे तो minus three plus three, mode से बाहर निकलेगा प्लस थ्री प्लस थ्री, और ये आ गया कितना सिक्स। ये कितना आ गया बच्चों, ये आ गया आपका कितना सिक्स। तो इसका मतलब हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि L H L, R H L और इक्वल टू तीनों के तीनों आपस में क्या आ गए, बराबर आ गए। तीनों के तीनों आपस में क्या बराबर आ गए, limit x tend to minus three minus f of x बराबर है limit x tend to minus three plus f of x और बराबर है limit x tend to minus three f of x. तीनों की तीनों कंडीशन बराबर आ गई। जब तीनों की तीनों कंडीशन बराबर आ गई तो हम कहेंगे सो द लिमिट, द लिमिट, तो हम कहेंगे so limit, so the limit, अरे क्या बोल रहा हूं यार मैं, so the limit is existed, limit is existed, existed, ठीक है जी। Therefore this function is continuous, this function is continuous, ठीक है, समझ में आ गई बात। तो इस तरीके से जैसे हमने माइनस थ्री के बारे में किया, अब सेम यही काम एल एच एल, अब देखो जरा, सेम यही काम करना है, एल एच एल दोबारा रखना है नाउ, ठीक है, L H L when x less than three, मतलब क्या, एक बार आपने माइनस थ्री से करके देखा, अब आप थ्री से करके देखेंगे यही सेम काम। तो आप एक बार थ्री से करके देखो, हाँ भाई थ्री से लेस करके देखो तो ये वाला फंक्शन, फिर थ्री से ग्रेटर रख कर देखो, फिर ये वाला फंक्शन। अब बात आ रही है थ्री के इक्वल, अब बात आ रही है थ्री के इक्वल, तो इक्वल भी दिया हुआ है, यहीं पे दिया हुआ है, ठीक है। हाँ तो मतलब क्या है, अब देखो अगर मान लो आप भाई L H L less than put करते हो तो एक बार थ्री पुट करके देखना, फिर आर एच एल पुट करके देखना तो यही पुट, ये वाला फंक्शन पुट करके देखना। अगर दोनों बराबर आ जाते हैं तो इक्वल भी पुट करेंगे और इक्वल में भी सेम यही। तो अब आपको यही चेक करना है कि ये जो फंक्शन पूरा दिया हुआ है ये किस पे कॉन्टिन्यूस कर रहा है। तो हमने देखा माइनस थ्री पे तो कर रहा है, अब जल्दी से मुझे चेक करके बताओ कि क्या थ्री पे कर रहा है। थ्री पे आप लोग चेक करो, थ्री पे सेम यही चीज करनी है आपको, करके दिखाओ मुझे। आपको दो मिनट का टाइम दे रहा हूं, उसके बाद फिर मैं कराना शुरू कर दूंगा, जल्दी करो। चलिए बच्चों, उम्मीद करता हूं कि ये वाला आपने कर लिया होगा और थ्री वाला भी आपने किया होगा। तो मैं अगर शॉर्टकट में करा दूं तो कोई दिक्कत किसी बच्चे को? कंडीशन तो आपको पता चल गई है। तो अगर हम शॉर्टकट में करें एल एच एल के लिए तो हम क्या करेंगे, हम ये वाला फंक्शन पुट करेंगे, ठीक है। तो limit h x tends to zero लगाएंगे यहाँ पे, ठीक है, एच एक्सटेंड टू जीरो लगाएंगे, माइनस टू, और ये क्या हो जाएगा, थ्री माइनस एच हो जाएगा, सही बात है, थ्री माइनस एच। तो ये हो जाएगा आ, कितना, limit h x tend to zero minus six plus two h, ये तो जीरो हो गया, तो इसका मतलब माइनस सिक्स आएगा एल एच एल। अब देखते हैं R H when x is इसमें भी क्या आएगा, limit h x tend to zero, और सीधा यहाँ पे हम वैल्यू बढ़ाएँगे छः x, sorry three plus h, three plus h क्योंकि बढ़ाएँगे प्लस टू। अच्छा अब डायरेक्ट लिमिट पुट कर दो तो six three plus zero plus two, तो सिक्स थ्री जो एटीन प्लस टू, ये तो ट्वेंटी आ गया। तो इसका मतलब L H L R H L के बराबर नहीं आया, और जब नहीं आया तो इसका मतलब हम क्या लिखेंगे, this limit is not existed, ठीक है, therefore this function is not continuous या दिस फंक्शन इज डिसकंटिन्यूअस, कुछ भी लिख सकते हो। तो हमने ये देखा कि ये पूरा फंक्शन माइनस थ्री पे तो कॉन्टिन्यूअस हो रहा है लेकिन थ्री पे कॉन्टिन्यूअस नहीं हो रहा है, ठीक है। चलो ये नोट कर लेना अब। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, थोड़ा ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यू की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है, जो इस टाइप के भी क्वेश्चन आते हैं आपके पे। चलिए अब हमारे बच्चों नेक्स्ट है क्या, 23 f of x sine x upon x, और ये कब है, जब नॉट इक्वल टू जीरो हो, sorry less than zero, sorry sorry sorry, और ये है x प्लस वन कब, जब greater than and equal to zero, ठीक है, ये है। तो कह रहा बताओ भाई कॉन्टिन्यूस है या डिसकॉन्टिन्यूस, तो बस आपको पता ही है जैसा कि L H L when x is less than zero, now limit x tend to zero minus f of x, limit x tend to zero minus, हाँ जी sin x upon x। अब लेट करेंगे x बराबर क्या, zero minus h, zero minus h, ठीक है। चलिए तो क्या बन जाएगा ये, ये बन जाएगा x बराबर माइनस एच, और आपको पता ही है x टेंड टू अगर मैं यहाँ जीरो लेता हूं तो जीरो, एच भी अपने आप क्या जाएगा, जीरो ही आएगा। नाउ लिमिट पुट करना है ना ये, limit h x tend to zero sine x की जगह पे माइनस एच, एक्स की जगह पे माइनस एच, ठीक है। अब आपको क्या पता है, आपको एक चीज पता है क्या, कि साइन माइनस थीटा बराबर होता है माइनस का साइन थीटा, पढ़ा है इलेवेंथ क्लास में, तो बस सेम यही limit h x tend to zero minus sine h upon में माइनस एच, माइनस से माइनस कट गया, limit h x tend to zero sine h upon h. याद करो ये पूरी टर्म इलेवेंथ क्लास में सिखाई गई थी कि limit h x tend to zero sine h upon में एच किसके बराबर होता है, वन के बराबर होता है। मैंने आपको तीन फॉर्मूले लिखवाए थे इलेवेंथ क्लास में, तो वो थे आपका क्या, limit x tend to zero sine x upon x अगर आ जाए तो क्या रहेगा वो, वो वन रहेगा। Limit x tend to zero tan x upon x रहेगा तब भी वन रहेगा। लेकिन limit x tend to zero one minus cos, cos x, ठीक है, अपॉन एक्स, ये किसके बराबर रहेगा, वन, ये किसके बराबर रहेगा, जीरो के, ये किसके बराबर रहेगा, जीरो के। यही सीखा था हमने, तो इस तरीके से था ये, ठीक है। तो ये तीन फॉर्मूले लिखवाए थे मैंने आपको, कर लो जल्दी जल्दी नोट कर लो, पहले नोट कर लो फिर आगे बताता हूँ, ठीक है। चलो आगे देखेंगे, इसी के आगे देखेंगे, ये तीन फॉर्मूले जरूर उतार लेना, ठीक है। तो ये बन गया वन। अब क्या है, अब किसकी बारी है, now R H L when x is greater than zero, ठीक है जी। तो limit x tend to zero plus f of x, limit x tend to zero plus, हाँ जी जीरो से ग्रेटर कौन है, x प्लस वन है, पुट x बराबर जीरो प्लस एच, तो x बराबर क्या है, h, तो आपको पता ही है x tend to zero plus तो h भी कितना आएगा, जीरो। नाउ सॉरी यहाँ पे लेट होगा, यहाँ पे पुट होगा, हाँ जी। Now limit h x tend to zero, x की जगह पे क्या आएगा, h प्लस वन, लिमिट कर दो जीरो प्लस वन वन, तो भाई एल एच एल भी आ गया और R H L, R H L भी आ गया। नाउ अब आपको पता इक्वल वाला, when x is equal to zero, limit x tend to zero f of x, limit x tend to zero, हाँ जी इक्वल टू जीरो में क्या आएगा, x प्लस वन, पुट कर दो जीरो प्लस वन, ये तो वन आ गया। अब आपको पता ही है कि भाई L H L, R H L और ये इक्वल तीनों आपस में बराबर हैं, और जब तीनों बराबर रहेंगे तो फंक्शन क्या रहेगा, कॉन्टिन्यूअस रहेगा। फटाफट नोट करो, फिर इसके बाद नेक्स्ट करते हैं।
बस ये छोटे मोटे रूल याद होने चाहिए, उसके बाद तो ये सब क्वेश्चन बच्चों वाले हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, ये तो नोट कर लिया होगा ये सब, वीडियो पॉज करके बस फटाफट नोट कर लिया करो, ठीक है। हाँ जी, अब ये देखेंगे, एक फंक्शन और दिया हुआ है, कॉन्टिन्यूस फंक्शन है या नहीं ये पूछ रहा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर कौन सा है बच्चों, twenty four, twenty four, f of x is equal to, is equal to x square, x square sine one upon x, ठीक है, if x is not equal to zero, और अगला क्या है, zero x is equal to zero, ठीक है, ये कंडीशन दी गई है। कह रहा है कि जब x equal to not zero है तो ये रहेगा, मतलब क्या होता है इसका, या तो जीरो से बड़ा या तो जीरो से छोटा, और जब जीरो है तो खुद ही जीरो है, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। चलो तो L H L, when x is less than zero, limit x tend to zero minus f of x, limit x tend to zero minus f of x कितना है, x square sine one upon x, let करेंगे x बराबर जीरो माइनस एच, तो ये आएगा माइनस एच, पुट करेंगे x tend to zero minus, तो एच अपने आप क्या आ जाएगा जीरो, तो लिमिट x वो h x tend to zero, यहाँ पे आएगा माइनस एच का स्क्वायर, ये आएगा साइन वन अपॉन में माइनस का एच, ठीक है। तो क्या बन जाएगा भाई, ये बन जाएगा limit h x tend to zero, ये हो जाएगा एच स्क्वायर, ये हो जाएगा साइन वन माइन, ये यानी क्या minus one by h, zero put कर दो, जीरो का square sine minus one upon zero, ये भले ही इन्फिनिटी बन जाएगा लेकिन जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो अपने आप क्या बनेगा जीरो। भाई जीरो से मल्टीप्लाई होने पर दुनिया का कोई भी नंबर क्या बनेगा, जीरो ही बनेगा, ठीक है। फिर इसी तरीके से आर एच एल ले लो, when x is greater than zero, फिर वही limit x tend to zero plus f of x, limit x tend to zero plus, हाँ जी क्या है, x square sine one upon में एक्स। अब क्या है, लेट करो x बराबर जीरो प्लस एच, तो x किसके बराबर आ गया, h के, तो क्या होगा, पुट x टेंड टू बच्चों जीरो प्लस, तो जैसे जीरो पुट करोगे तो आपको पता ही है h भी जीरो ही आ जाएगा, तो limit h x tend to zero हाँ तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, h का square sine one upon h, put कर दो जीरो का स्क्वायर। अब आपको मैंने फिर से बताया कि भाई भले ही ये इन्फिनिटी बन जाएगा लेकिन जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो क्या बनेगा, जीरो ही होएगा। और यहाँ पे देखो नाउ इस वाले में देखो when, when x is equal to zero, और आपको तो पता ही है कि जब limit x tend to zero f of x दिया हुआ है पहले से ही कितना हमें जीरो दिया हुआ है, पहले से हमें कितना दिया हुआ है जीरो। तो देखो ये भी जीरो आया, ये भी जीरो आया, ये भी जीरो आया, तो इसका मतलब फंक्शन क्या है, कॉन्टिन्यूअस है। जल्दी करो, नोट कर लो बच्चों फटाफट। चलो देखो जरा जी। अब कहानी आप समझ गए होगे कि आखिरकार कहानी चल क्या रही है, कहानी चल क्या रही है, ठीक है। अब यही है, अपने नॉलेज को और थोड़ा ग्रोथ में लाना है, ठीक है। और मैं शनिवार को पक्का क्लास इसकी एक और दूँगा आप लोगों को, क्योंकि मुझे पता है नहीं हो पाएगा उस लेवल पर। आज सिर्फ एनसीईआरटी के ख़त्म करा देता हूँ, ठीक है, और नेक्स्ट में आपको मैं एम एल अग्रवाल से कराऊँगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 25 आपको दे रहा हूँ करने के लिए, आपको खुद करना है, ठीक है, ज़्यादा टफ नहीं है इसीलिए आपको दिया। अब आते हैं, अच्छा एक क्वेश्चन नंबर 30 भी आपको दे रहा हूं मैं, क्वेश्चन नंबर 30, इसमें बच्चों आपको ए और बी की वैल्यू फाइंड करनी है। आपकी बार, आपकी बार क्या करनी है, ए और बी की वैल्यू फाइंड करनी है। और इसमें दो लिमिट दी हुई है, एक बार 2 से और एक बार 10 से। तो यानी एक बार आपको 2 से सॉल्व करना है, फिर एक बार आपको 10 से सॉल्व करना है, और जो भी कंडीशन बनेगी उसमें एलिमिनेशन मेथड लगा के सॉल्व करना है। हो जाए तो मुझे बताना, नहीं होगा तो फिर मैं नेक्स्ट क्लास में उसे करा दूँगा, ठीक है।
Question number 25, question number 30 आपको दिया है मैंने। क्वेश्चन नंबर सबसे पहले देख लो बच्चों 27। पहले एक आसान सा क्वेश्चन ले रहे हैं और इसमें आपसे क्वेश्चन में बोला क्या है, बोला है find the value of k, find the value of k so that the function f is continuous at the indicated point in the exercise 25 से 29, 26 से 29। मतलब सीधी सी बात है, k की वैल्यू निकालनी है। और बच्चों एक बात याद रखना, जब भी किसी की वैल्यू निकालने की बात आ जाएगी ना, मैंने क्या बताया, जब भी किसी की वैल्यू निकालने की बात आ जाएगी वो फंक्शन हमेशा कॉन्टिन्यूअस होगा, हमेशा क्या होगा, कॉन्टिन्यूअस। तो सबसे पहले मैं एक बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन ले रहा हूं ताकि आप लोगों को क्लियर हो जाए कि हम करना क्या चाहते हैं। ठीक है, फंक्शन क्या है, k x square, k x square x is less than and equal to two और अगला है three, three x is greater than two. तो क्या लिखेंगे भाई, L H L when x is less than two. ठीक है, तो limit x tend to two minus f of x, limit x tend to two minus, हाँ भाई लेस देन टू के लिए k x square, let x बराबर two minus h, put x tend to two minus, यानी टू से टू कटेगा, एच कितना आएगा zero, limit x h x tend to zero, k x की जगह पे टू माइनस एच का whole square, two minus h का होल स्क्वायर। खोलना चाहते हो खोल दो, दो, हाँ भाई ए माइनस बी का होल स्क्वायर, टू का स्क्वायर फोर, एच का स्क्वायर एच स्क्वायर, और क्या होगा भाई जल्दी बोलो, अगला होगा टू ए बी, तो टू ए और ये b, a square b square plus two a, sorry minus two a b. ठीक है, तो limit h x tend to zero k four plus h square minus four h. अब लिमिट पुट कर दो, के फोर जीरो का स्क्वायर जीरो, तो भैया देखो ये और ये तो जीरो बन जाएंगे, बचा क्या फोर, तो बचा फोर के, कितना आया फोर के। अब नाउ अब क्या करेंगे भाई, R H L when x is greater than two, तो limit x tend to two plus f of x, और ये पहले से ही आपको कितना आंसर दिया हुआ है थ्री, पहले से आंसर क्या दिया हुआ है थ्री। और ये मत कहना अरे बराबर तो आया ही नहीं, अरे कोई बात नहीं यार, बराबर नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको तो k की वैल्यू निकालनी है ना। और मैंने क्या बताया, k की वैल्यू जब भी ऐसे निकालने के लिए आए या a b c किसी की भी निकालने के लिए आए वैल्यू, तो वो हमेशा क्या रहेगा, कॉन्टिन्यूस ही रहेगा। नाउ अब क्या करेंगे, when x is equal to two, देखो वो तो पहले से ही तीन वैल्यू दिया था इसलिए सॉल्व करने की जरूरत नहीं पड़ी। अब इक्वल टू टू के लिए क्या होगा, limit x tend to two f of x, limit x tend to two, हाँ जी कितना है k x square, limit put कर दो तो दो का स्क्वायर चार के। तो देखो अब आपको एहसास हो रहा होगा कि हाँ जी बराबर आ गया केस। नाउ अब आपको अच्छे से बताइए, limit x tend to two minus f of x बराबर आ रहा है किसके, limit two plus f of x बराबर आ रहा है limit x tend to two f of x, यही बराबर आ रहा है। तो जब बराबर आ गया तो ये भी फोर के, ये थ्री, ये फोर के, तो किसी भी दो को उठा लो, किसी भी किसको उठा लो, दो कंडीशन को उठा लो, ये उठा लिया हमने। अब फोर को नीचे ले जाओ तो के की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थ्री अपॉन में फोर। के की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री अपॉन में फोर। नोट कर लो जल्दी से, नोट कर लो। ट्वेंटी सेवन, फिर ट्वेंटी एट कराता हूँ, ट्वेंटी नाइन अब आप खुद कर सकते हो, ठीक है। ट्वेंटी एट कराता हूँ पहले मैं, फिर ट्वेंटी सिक्स करेंगे। चलो इधर का मिटा देते हैं, ठीक है। और बच्चों नोट कर लो अच्छे से। अब ट्वेंटी नाइन आप खुद करना, ट्वेंटी एट में करा देता हूँ, ट्वेंटी एट करा देता हूँ। क्या है ट्वेंटी एट? हाँ भाई ट्वेंटी एट देखो, f of x is equal to, ये इंटीग्रेशन क्यों बना देता हूं मैं, हाँ जी क्या है, k x plus one, x is less than and equal to pi, ठीक है, और कॉस एक्स पाई से एक्स ग्रेटर देन पाई। अब देखो टर्म किसमें, डिजिट में नहीं है, अब टर्म किसमें दी गई है, पाई में दी गई है। तो चलिए ठीक है, वही करेंगे यार, L H L when x is less than pi limit x tend to pi के ऊपर माइनस, क्यों, पाई से छोटी वैल्यू। हाँ जी, तो क्या आ जाएगा, के एक्स प्लस वन, तो वही करेंगे लेट x बराबर पाई माइनस एच, पुट करेंगे x टेंड टू क्या है पाई माइनस, तो पाई से पाई कट जाएगा तो h अपने आप क्या आ जाएगा जीरो। नाउ Limit h x tend to zero, k x की जगह पे क्या आ जाएगा, pi minus h plus one, direct limit put करो, pi minus zero plus one, तो ये आ गया के पाई प्लस वन, कितना आ गया, के पाई प्लस वन। नाउ अब किसकी बारी है, आर एच एल, और आर एच एल क्या होता है, when x is greater than क्या आएगा भाई, पाई, ग्रेटर देन पाई, तो limit x tend to pi plus f of x, limit x tend to pi plus, हाँ जी पाई से ग्रेटर में क्या आ गया, कॉस एक्स, ठीक है, ठीक है। अब लेट करेंगे, क्या लेट करेंगे, x बराबर pi plus h, x tend to pi plus, pi से पाई कट गया, h x tend to zero, h x tend to zero, हाँ जी आ जाओ देखेंगे जरा, हाँ जी यहां तक पहुंच गए थे हम, ठीक है। तो अब क्या करना है बच्चों हमें, अब देखिए अब यहाँ पे h एक्सटेंड पुट, पुट करेंगे, limit h x tend to zero cos, हाँ जी x की जगह पे क्या रखेंगे बच्चों आप, pi minus, sorry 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 pi plus h, pi plus h. अब आप जैसे ही एक्सटेंड पुट करेंगे तो ये बन जाएगा कॉस पाई प्लस जीरो, और बात तो कॉस पाई रहेगी, और कॉस पाई की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन। नाउ अब क्या करेंगे आप, when x equal to pi, x equal to pi, तो बस limit x tend to pi f of x, प्यारे बच्चों इक्वल पे क्या आ रहा है, इक्वल पे आ रहा है आपका के एक्स प्लस वन, और आप डायरेक्ट वैल्यू पुट करेंगे k pi plus one. It means now आपको पता ही है ये कॉन्टिन्यूस तो होते ही हैं, pi minus f of x, ये अंडरस्टूड सी बात है कि ये लोग क्या होते हैं भाई, ये अंडरस्टूड सी बात है कि ये कॉन्टिन्यूअस होते हैं, तभी वैल्यू निकलेगी, क्योंकि तीनों बराबर रहेंगे तभी तो वैल्यू निकल पाएगी। तो इसका आया कितना, के पाई प्लस वन, इसका आया माइनस वन, इसका आया के पाई प्लस वन। तो किसी भी दो डिफरेंट को एक साथ ले लो, ठीक है, सॉल्व करेंगे, प्लस का पाई वहाँ जाके क्या हो जाएगा, माइनस का, के पाई माइनस टू, पाई नीचे आ जाएगा माइनस टू अपॉन में पाई। तो के की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस टू अपॉन में पाई। कितनी वैल्यू आ गई, माइनस टू अपॉन में पाई। ठीक है बच्चों, जल्दी से नोट कर लो, जल्दी से नोट करो, फिर अगला कराते हैं। एक लास्ट क्वेश्चन और कराना मुझे अब, ठीक है, फिर ये खत्म, एनसीईआरटी से खत्म हो जाएगा। बाकी मैंने जो दो क्वेश्चन दिए करने के लिए वो करके आना, हो जाते हैं तो ठीक, वरना नेक्स्ट क्लास में करवा दूँगा। और अगली क्लास में एम एल अग्रवाल के क्वेश्चन होंगे, ठीक है। चलो ये तो नोट कर लिया होगा, और उम्मीद करता हूं अब तो पूरा ही कर लिया होगा, और तो समझ में आ रहा होगा सब कि कैसे करना है, क्या करना है। हम्म, तो अब एक थोड़ा अलग टाइप का क्वेश्चन और फिर खत्म। K cos x upon pi minus two x, x is not equal to pi by two, and भाई जब इक्वल होगा तो वैल्यू कितनी रहेगी, तीन रहेगी, वैल्यू रहेगी तीन। और पहले ही बता दिया है कॉन्टिन्यूअस है किस पे, पाई बाय टू पे, ठीक है, बात ही खत्म। तो आपको पता ही है L H L when x is less than pi by two, तो limit x tend to pi by two के ऊपर minus f of x, limit x tend to pi by two minus k cos x upon में पाई माइनस ये, ठीक है। अब क्या करेंगे, हाँ जी, let X is equal to pi by two minus h और x tend to pi by two minus, ये पुट करेंगे हम, जैसे ही पाई बाय टू से पाई बाय टू घटा h कितना आएगा जीरो। ले जाओ लिमिट को कहा किसके पास, जीरो के पास, और k cos, हाँ भाई x की जगह पे pi by two minus h upon pi minus two, x की जगह पे pi by two minus h. Solve करेंगे बच्चों, limit h x tend to zero k, अब आप जानते हैं cos 90 minus theta sine theta, याद है, तो साइन h हो जाएगा। ये पाई माइनस अंदर मल्टीप्लाई करो, हाँ जी अंदर मल्टीप्लाई करोगे टू इंटू में pi by two minus minus plus two h, two से टू कट गया, ठीक है, तो बचेगा limit h x tend to zero k sine h upon में pi minus pi plus two h, pi से पाई कैंसिल, पाई से पाई कैंसिल, तो limit h x tend to zero k sine h upon में टू एच। अब आपको पता ही है फालतू की चीजें कौन है, के और टू, तो के को बाहर करेंगे, टू को बाहर करेंगे, limit h x tend to zero sine h upon h, क्या रूल बनाता है जल्दी बताओ, ये रूल बनाता है वन, ये क्या रूल बनाता है वन, तो इसका मतलब वैल्यू कितनी आई बच्चों, के बाय टू, वैल्यू कितनी आई के बाय टू। नाउ हाँ जी, अब R H L when x is greater than two, ठीक है, limit x tend to pi by two plus f of x, limit x tend to pi by two plus, हाँ जी प्लस में भी यही फंक्शन रहेगा क्योंकि नॉट इक्वल है, पाई माइनस टू एक्स। अब क्या करेंगे, let x is equal to pi by two plus h, put करेंगे x tend to pi by two plus, then pi by two से pi by two cancel out, और h की एक्सटेंड कहां तक करेगा, जीरो तक। लिमिट अब h x tend to zero, ठीक है जी, और k तो k रहेगा, cos x की जगह पे आएगा pi by two plus h upon x minus two, x की जगह पे आएगा pi by two plus h, ठीक है, limit h x tend to zero k, हाँ जी cos 90 प्लस थीटा माइनस का साइन थीटा माइनस का sine h upon pi minus, अंदर जाएगा माइनस टू से टू कट जाएगा माइनस का पाई, और ये अंदर जाएगा तो माइनस का टू एच, माइनस का टू एच, पाई से पाई कैंसिल। क्या दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है limit h x tend to zero minus का के साइन एच अपॉन भाई माइनस का टू एच। फिर से भाई माइनस से माइनस कट जाएगा, के अपॉन में टू बाहर आ जाएगा, limit h x tend to zero sine h upon h, ये पूरी वैल्यू किसके बराबर होती है, वन के। तो लो जी के बाय टू आ गया। नाउ क्या होगा भाई, when x is equal to किसके, पाई बाय टू के, हाँ पाई बाय टू के। तो बस limit x tend to pi by two f of x, और वो पहले से ही किसके बराबर दे रखा है, थ्री के। वो पहले से ही किसके बराबर दे रखा है बच्चों, पहले से ही थ्री के बराबर दे रखा है। और जब पहले से ही थ्री के बराबर है तो हम जानते हैं अच्छे से क्या कि limit x tend to pi by two minus f of x, limit x tend to pi by two plus f of x is equal to limit x tend to pi by two f of x. इसकी वैल्यू भी के बाय टू, इसकी वैल्यू भी के बाय टू, इसकी वैल्यू थ्री, ठीक है। तो किसी भी दो डिफरेंट को पकड़ लेते हैं, इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन, इसकी मल्टीप्लाई इससे, इसकी मल्टीप्लाई इससे, तो के की वैल्यू कितनी आई, थ्री टू जा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स। और इस तरीके से बच्चों आपको के की वैल्यू क्या मिली, सिक्स मिली, ठीक है, समझ में आ गया। तो सभी बच्चे इसको जल्दी से नोट कर लेंगे, ये टू है बच्चों, ध्यान रखना कहीं उसको ये कर दो, ठीक है। तो ये इस तरीके के क्वेश्चन आएँगे आपको सॉल्व करने के लिए और आसान है, कर सकते हो। लेकिन इसका जब मैं लेवल बदलूँगा कब, नेक्स्ट क्लास में जब एम एल अग्रवाल से कराया जाएगा, तब आपको पता चलेगा कि हाँ जी और भी किस टाइप का लेवल बढ़ सकता है। तो नोट कीजिए, आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं। नेक्स्ट क्लास में आपको मैं इससे भी अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन और बढ़िया क्वेश्चन करवाऊँगा, ठीक है। चलिए आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं, बाय।